एक्स प्रधान मंत्री जी, बन मोहन सिंग जी, श्रिमती सौन्या गांधी जी, केसी वेनु गोपाल जी, एहमत पतेल जी, राजीब सातव जी, अमित चावडा जी, परेश धनानी जी, कॉंग्रेस वरकिंग कमिटी के सब मेंबर्स, गुजरात के सब मलेज, सीनियर नेता, यूथ कॉंग्रेस, एनेस्यु आई, सेवा दल, महिला कॉंग्रेस के हमारे सब लोग, प्रेस के हमारे मित्रों, भाईयों और बहनों, आप सब का यहाँ बहुत-बहुत स्वागत, बहुत गर्मी है, और हमारा प्रोग्राम एक देर घंटा लेट चल रहा है, तो आपको कश्ट हुआ, इसके लिए मैं आपसे शुरुआत में मापी मांगना चाहता हूँ, सालों बाद, कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग, गुजरात में हुई है, और हमने ये मीटिंग गुजरात में इसलिए की, क्योंकि हिंदुस्तान में दो विचारधाराओं की लडाई है, और दोनों विचारधारा, गुजरात में आपको मिलेंगे, एक तरफ, महत्मा गांदी, जिन्होंनों अपनी पूरी जिन्दगी, जिन्दगी का हर्षन, इस देश को बनाने में लगा दिया, आज हम उनके आश्रम में थे, और अगर ये देश बना है, तो महत्मा गांदी, और गुर्जरात ने इस देश को बनाया है, और आज, दूसरी शक्तियां, इस देश को कमजूर करने में लगी हैं, आप देखिए, इतिहास में पहली बार, सुप्रीम कॉर्ट के चार जजज, प्रेस के पास जाते हैं, कहते हैं, हमें काम करने नहीं दिया जा रहा है, और उसके एक दम बाद, जज लोईया जी का नाम लेते हैं, आम तोर से, जन्ता, सुप्रीम कॉर्ट के पास जाती है न्याए के लिए, आज के हिंदुस्तान में, सुप्रीम कॉर्ट के जज, जन्ता के सामने न्याए मांगते हैं, और ये सिर्फ सुप्रीम कॉर्ट के साथ नहीं हो रहा है, जहां भी आप देखें, हिंदुस्तान के संस्ताओं पर, इंस्टिट्यूशन पर आकरमन चालू है, लोगों को बाटा जा रहा है, नफरत फेलाई जा रही है, और जो सच्चे मुद्दे हैं, उनकी बाद सरकार नहीं करती, हिंदुस्तान के सामने सच्चे मुद्दे कौन से हैं? सबसे पहला और सबसे बड़ा मुद्दा, बेरोजगारी, आज हिंदुस्तान में 45 साल से ज़्यादा बेरोजगारी है, नरेंद्र मोदी जी, मेकिन इंडिया की बात करते हैं, स्टार्ट अप इंडिया की बात करते हैं, मगर सच्चा यह है कि आज हिंदुस्तान का युवा अलग-अलग प्रदेशों में रोजगार ढूंटते भटक रहा है, चार सो पचास युवाओं को 24 घंटे में नरेंद्र मोदी जी की सरकार रोजगार देती है, दूसरी तरफ, किसानों का मुद्दा, गुजरात के चुनाओं में हमने किसानों की बात की, और किसानों ने गुजरात में हमारा, हमारी पुरी समर्थन की, और किसानों के सामने कौन से मुद्दे हैं, नरेंद्र मोदी जी तीन लाग पचास हजार क्रोर रुपए, पंद्रा लोगों का कर्जा माफ कर सकते हैं, हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों का, मगर हिंदुस्तान के किसान का कर्जा माफ नहीं कर सकते हैं, कि एक रुपिया कर्जा माफ नहीं कर सकते हैं उल्टा अरुण जेटली जी कहते हैं किसान का कर्जा माफ करना हमारी पॉलिची नहीं है किसान बीमा का पैसा देते हैं और जब आंदी तुफान आता है तो फाइदा उन्हीं पंद्रा लोगों की कंपणी को होता है आप पैसा भरो और सीधा का सीधा पैसा उनकी जेब में जाता है मध्यप्रदेश में चत्थिसगर राजिस्तान में चुनाओ थे हमने रोजगार का किसान का मद्दा उठाया और हमने वहाँ साफ कह दिया और वही बात मैंने गुजरात में कही थी कि देखिए हम जो कहते हैं हम करके दिखा देते हैं और हमने वहाँ कहा कि अगर नरेंद्र मौदी जी साड़े तीन लाग करोर रुपे पंद्रा लोगों का कर्जा माद कर सकता है तो कॉंग्रेस पार्टी किसानों का कर्जा माद कर सकती है और हमने कहा कि देखिए दस दिन के अंदर इन तीन प्रदेशों में चुनाओ के जीतने के दस दिन के अंदर कॉंग्रेस पार्टी किसानों का कर्जा माप कर देगी और प्रधान मंत्री जी ने बीजेपी के लोगों ने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी जूट बोल रही है बाईयों और बहनों मध्यप्रदेश चत्रिशगर राजिस्तान में दस दिन नहीं लगे दो दिन के अंदर कॉंग्रेस पार्टी ने इन प्रधेशों के सब किसानों का कर्जा माप कर दिया और मुझे दुख होता है कि गुजरात के किसानों का कर्जा हम माप नहीं कर पाए क्योंकि मैं जानता हूँ कि यह आपको भी जरूरत है नरेंद्र मोधी जी ने नोट बंदी की बिना किसी से पूछे आठ बजे रात को अनाउंस्मेंट करते हैं कि पांच सो रुपै का हजार रुपै का नोट रद्दी हो रहा है और गुजरात का जो एंटर्प्रेनुरियर स्पिरिट है जो इनोवेटिव स्पिरिट है गुजरात के छोटे दुकानदार स्मॉल और मीटियम साइज बिजनस जो आपकी रीड की हटी है उस रीड की हटी को एक दिन में नरेंद्र मोधी ने तोड़ दिया करोड़ों लोगों को बेरोजगार किया हसते हुए किया कहते हैं काले धन के खिलाब लड़ाई लड़ रहा हूँ और मैं आप से पूछना चाहता हूँ गुजरात की जनता से पूछना चाहता हूँ क्या उस बीड में जो बैंक के सामने करी थी क्या उस बीड में आपने हिंदुस्तान के काले धनवालों को देखा क्या आपने अने लंबानी को देखा निरभ मोदी को देखा मेहुल चौकसी को देखा नए उस लाइन में हिंदुस्तान के गरीब लोग थे हिंदुस्तान के किसान हिंदुस्तान के मजदूर माताएं बेहने पंद्रा लाक रुपए वापिस करने का कहा था मिल गया आपको 15 लाक रुपए आगया आपके बैंक अकाउंट में जहां भी जाते हैं कोई ना कोई जूट बोल जाते हैं गबबर सिंग टैक्स कहा था कि एक टैक्स होगा सिंपल टैक्स होगा बारा बजे रात को अन्स करते हैं पता लगता है कि पांच अलग अलग टैक्स और आज तक गुजरात के छोटे दुकानदारों को स्मॉल मीडियम साइज बिजनस वालों को GST समझ नहीं आई मैं आप सब को आश्वासत देना चाता हूँ कि 2019 में जैसे ही कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बनेगी वैसे ही हम GST को रिफॉर्म करके आपको एक टैक्स वाली GST दे देंगे मकर नरेंद्र मोधी जी सच्चे मुद्धों की बात नहीं करना चाते नरेंद्र मोधी जी देश को ये नहीं बताना चाते कि पिछले पाँच सालों में उन्होंने रोजगार के लिए कुछ नहीं किया नरेंद मोदी देश के किसान को ये याद नहीं दिलाना चाहते कि उन्हें पिछले पाँच साल में किसानों की बात नहीं सुनी किसानों का कर्जा माफ नहीं किया किसानों की मदद नहीं की ये नहीं याद दिलाना चाहते कि उन्होंने किसान से बोनस चीना एक के बाद एक एक के बाद एक नहीं बाते करेंगे आपने आपको याद होगा 2014 के चुनाओं में प्रधान मंत्री मत बनाओ चौकीदार बनाओ यह देखिए यह देखिए मैंने चौकीदार शब्द बोला यह देखिए चौकीदार तो आप कुछ और बोलने की सब्द नहीं होती सिर्फ चौकीदार जवाब मिलता है और फिर हर स्टेट से नरेंद्र मोदी देश भक्ति के बात करते है हर स्टेट से नरेंद्र मोदी बोलेंगे कि मैं देश भक्त हूँ राफाइल हवाईजाज नरेंद्र मोदी वायू सेना की प्रशंसा करते है मगर नरेंद्र मोदी देश को ये नहीं बताते है कि उनी पाइलट्स और उसी वायू सेना के जेब में से नरेंद्र मोदी ने 30,000 करोर रुपे जोरी करके अनिलंबानी के जिम में डाला है देखिए मनमौन सिंग जी बैटे है मनमौन सिंग जी बैटे है एंटनी जी बैटे है यूपिये के समय एंटनी जी ने मनमौन सिंग जी ने एक राफाइल के लिए 526 करोर रुपए देने के लिखते किये थे मनमौन सिंग जी ने कहा था कि एचेल कमपणी हिंदुस्तान की सरकारी कमपणी जिसने 70 साल से हवाई जाज बनाए जिसके हवाई जाज ने पाकिस्तान में जाके बं किराए मिराज हवाई जाज उस कमपणी को राफाईल का कॉंट्रेक्ट मिलेगा भाई और बहनो अनिल अम्बानी ने जिन्दगी में हवाई जाज नहीं बनाया है और मैं गैरंटी करके कहता हूँ अगर अनिल अम्बानी जी को आपने कागस दे दिया और उनको कहा कि भाई या कागस का हवाई जाज बनाओ अनिल अम्बानी जी कागस का हवाई जाज नहीं बना पाएंगे बैंक का 45,000 करोर रुपे करजा है उन पर एचेल कमपणी ने तीन हजार करोर रुपे अपना पैसा हिंदुस्तान की सरकार को दिया है नरे नमोदी जी प्रधान मंत्री बनते हैं फ्रांस जाते है और भाईयों और बहनों उनके साथ डेलेगेशन में अनिल अम्बानी जाता है फ्रांस के राश्ट्रपती कहते हैं कि हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री ने मुझे मीटिंग में साफ बोला एक चेल को कॉंट्रैक नहीं मिलेगा अनिलम्बानी को राफाइल का कॉंट्रैक देना पड़ेगा और पांच सो चपिस करोड का हवाई जाहस नहीं खरी दिये सोला सो करोड रुपे का हवाई जाहस खरी दिये फ्रांस के राष्टपति ने यह बात बोली हो लैंड नाम है इंटरनेट पे जागे देख लीजिए CPI का डिरेक्टर जाज करना चाहता है देर बजे रात को नरेंद्र मोदी जी उसको निकाल देते है उसके बाद सुप्रीम कॉट कहता है कि CPI डिरेक्टर को रिइंस्टेट करो वापिस लाओ कारिजे जी बेटें कमिटी पे हैं घंटों में नरेंद्र मोदी जी ने CPI डिरेक्टर को निकाल दिया घंटों में दूसरी बाद निकाल दिया क्यूंकि CPI डिरेक्टर राप फाहल पे इंक्वाईरी करने जा रहा था गुजरात की जनता आप मुझे बताईए नरेंद्र मोधी जी ने आपको वाइदा किया था हम सब को वाइदा किया था कि वो ब्रश्ट चार के खिलाब लड़ेंगे गुजरात की जनता को नरेंद्र मोधी जी से पूछना चाहिए आपने एरफोर्स के शहीदों का तीस हजार करोर रुपए उनसे जीन करने लंबानी को क्यों दिया किस बेसिस पे दिया डिफेंस मिनिस्ट्री के डॉकिमेंट्स है हिंदू अक्वार में पढ़ लीजिए साफ लिखा है डिफेंस मिनिस्ट्री के लोगों ने साफ डॉकिमेंटेशन में लिखा है कि नरेंद्र मोधी चोकिदार ने पैरलल नेगोसियेशन फ्रांस की सरकार के साथ किया एर फॉर्स के लोगों ने एर फॉर्स के डोक्यूमेंटेशन में साफ लिखा है की चोकीदार अच्छा देश बक्ती की बात करते है फुल्वामा में बम अटैक हुआ मसूद अजर ने बम अटैक किया और मैं गुजराच से नरेंडर मोदी से सवाल पूछना चाहता हूँ इस मसूद अजर को हिंदुस्तान की जेल से पाकिस्तान किसने वेजा पीजेपी की सरकार ने वाजपाई जी की सरकार ने स्पेशल हवाई जहाज में मसूद अजर को डाल कर उसको पैसा देकर कांदाहर पुचाया और नरेंडर मोदी जी आपके जो एने से हैं नैशनल सेक्योर्टी अडवाईजर डोबल जी वो मसूद अजर के साथ हवाई जहाज में एसकॉट बन कर कांदाहर गए आप देश को समझाईए कि उन 40-45 शहीदों को जिस व्यक्ति ने मारा उस व्यक्ति को आपने हिंदुस्तान से स्पेशल हवाई जहाज में बेच कर वापिस भेजा आप देश को ये बताईए देश भक्ति के बात करते हैं न तो देश को बताईए कि मसूद अजर को आपकी सरकार ने पाकिस्तान भेजा था मसूद अजर को पकड़ा किसने था कॉंग्रेस पार्टी ने पकड़ा था जेल में हमने उसको डाला था पत्रा लोगों को हिंदुस्तान का पूरा धन भाईयों और बेहनों देखिए जिस दिन पाकिस्तान के खज़सिकलाफ लड़ाई हो रही थी अकबार पढ़ लीजिए उसी दिन नरेंद्र मोदी जी ने अपने वित्र को हिंदुस्तान के पाँच एरपॉर्ट हवाले कर दिए दो हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं एक हिंदुस्तान अनिलंबानी वाला महुल चौकसी वाला निरभ मोदी वाला नरेंद्र मोदी वाला सूट बूट वाला और दूसरा हिंदुस्तान किसानों का मज़दूरों का छोटे दुकांदारों का छोटे बिजनेस वालों का मिडल साइज बिजनेस वालों का युवाओं का उनके लिए लाकों करोर रुपे उनके लिए करज़ा माब उनके लिए प्राइवेट हवाई जाज एरपॉर्ट पोर्ट जो चाहिए आपकी जमीन जंगल जल जो भी उनको चाहिए बिजली और आपके लिए नोट बंदी, गबबर सिंग टैक्स, आतम हतिया, आपके बच्चों को स्कूल जाना हो, कॉलेज जाना हो, जेब से लाकों रुपए पहले निकालो और उनी 15 लोगों को दो, परिवार में कोई बिमार होगा, कैंसर होगा, कैट स्कैन की जरुवत, एमाराई की जरुवत, प्राइवेट हस्पताल में जाओ, और उनी 15 लोगों को पहले 15 लाग, 20 लाग रुपए दो, फिर हमाराई कराओ, उपरेशन कराओ, ऐसा हिंदुस्तान हमें नहीं चाहिए, और ऐसा हिंदुस्तान हम नहीं बनने देंगे, कुछ भी हो जाए, कल अकबार पढ़ रहा था, अकबार में लिखा, कि इंगलेंड की सरकार ने, हिंदुस्तान की सरकार को मेसेज बेजा, कि हमें आप से थुड़ा information चाहिए, information भेजिए, और हम नीरव मोधी को पकड़ के वापस हिंदुस्तान बेज देंगे, इंग्लेट की सरकार कह रही है कि हिंदुस्तान की सरकार ने रिक्वेस्ट का जवाब नहीं दिया प्रधान मंत्री नीरब मोधी को नीरब भाई कहते हैं मेहूल चौक्सी को मेहूल भाई कहते हैं अनिल अंबानी को अनिल भाई कहते हैं और ये सब लोग नरेंद्र मोधी की मार्केटिंग करते हैं, दिन बारा आप इनको टीवी पे देखोगे, पैसा कहां से आता है, मैं आपको बताता हूँ, अने लंबानी, नीरब मोधी, मैहुल चौकसी, ललित मोधी, विजय मालिया, इन लोगों से पैसा आता है, और दिन बा अगर नरेंद्र मोधी जी की सरकार साड़े तीन लाग करोड रुपए उनका माप कर सकती है, अगर अमीर लोगों को पैसा दे सकते हैं, तो कॉंग्रेस पार्टी, हिंदुस्तान के गरीब लोगों को, किसानों को, मजदूरों को, छोटे दुकानदारों को पैसा दे सकती है हमें असिक काम करने जा रहे हैं, और गुजरात के हर गरीब को, मैं आश्वासर देना चाहता हूँ, 2019 की सरकार बनेगी, और मैं आपको बता रहा हूँ, गैरन्टी करके कह रहा हूँ, पूरे हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान के हर प्रदेश में, कॉंग्रेस पार्टी गैरन्टीड मिनमम इंकम लागू कर देगी, मतलब, गैरन्टीड मिनमम आमदनी हिंदुस्तान के हर नागरिक को, कॉंग्रेस पार्टी, डाइरेक्ट सीधा बैंक अकाउन में पैसा डाल देगी, एतियासिक काम है, कॉंग्रेस पार्टी ही कर सकती है, कॉंग्रेस के कारे करताओं को मैं मैंसेज देना चाहता हूँ, देखिए, गुजुरात का चुना हुआ, और आप लड़े, बबबर शेर जैसे कॉंग्रेस के सब वर्कर एक होके आप लड़े, हर डिस्ट्रिक्ट में, हर ब्लॉक में कॉंग्रेस पार्टी लड़ी, और बीजेपी के लोग, बच के निकले, पता नहीं कैसे निकले, मगर बच के निकले, बुरा गुजुरात जानता है, और कॉंग्रेस पार्टी के कार्य करता ने ये काम किया, ये विचारधारा की लड़ाई है, एक तरफ नफरत, गोठ से, दूसरी तरफ प्यार, महात्मा गांधी और गुजुरात का इतिहास, और जीत महात्मा गांधी के होगी, प्यार की होगी, भाईचारे के होगी, कॉंग्रेस पार्टी की होगी, गुजुरात की होगी, तो मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि चुनाओ में, आप गुजुरात के हर घर में जाओ, गांधी और गुजुरात की जंता को बताओ, कि पिछले पाँच साल से नरेम्र मोधी जी वाइदे कर रहे हैं, मेकिन इंडिया का वाइदा किया, 45 साल से सबसे ज़्यादा बेरोजगारी, किसानों के लिए वाइदे किये, एक वाइदा पूरा नहीं किया, 15 लाग रुपए का वाइदा किया, वो पूरा नहीं किया, और दूसरी तरफ जो कॉंग्रेस पार्टी कहती है, वो करके दिखा देती है, हमने 36 गड़ मध्यप्रदेश, राजिस्तान में किसानों से वाइदा किया, दो दिन में हमने पूरा कर दिया, जो हम कहते हैं, वो हम करके दिखा देते हैं, और इस चुनाओं में, सच्चाई की जीत होने वाली है, नरेंद्र मोधी जी, और नफरत की हार होने वाली है, कॉंग्रेस पार्टी के सब कारे करता हूँ को, मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ, कि आप हमारी विचारधारा के लिए लड़ते हो, और आने वाले चुनाओं में, आप यहाँ, पूरी के पूरी सीटे, आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जैहिंत,